हेलो फ्रेंड्स, kiran ka zayka channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे अपने Chena ki kofta की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसे बनाना जितना ही आसान है, खाने में उतना ही टेस्टी होता है। तो चलिए बनाते हैं Chena ka kofta। Chena ka kofta बनाने के लिए मैंने एक बड़ी मिक्सिंग बाउल ली है। इसमें डालेंगे एक कटोरी छेना, जिसे हमने एक लीटर दूध से बनाकर तैयार किया है। इस छेना को डाल करके इसको हाथ से अच्छी तरह पहले फोड़ लेंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे एक कटोरी गाजर, जिसे मैंने कद्दूकस करके रखा हुआ है। गाजर के बाद इसमें डालेंगे आधी शिमला मिर्च, आधी कटोरी, जिसे मैंने येलो कलर का शिमला मिर्च लिया है। आप कोई सा भी कलर का अपना मनचाहा कलर ले सकते हैं। इसके बाद डालेंगे चॉप किया हुआ एक बड़े प्याज। प्याज डालने के बाद इसे फ्लेवरफुल बनाने के लिए, इसे और थोड़ा टेस्टी बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे फ्रेश हरी धनिया की पत्ती। धनिया की पत्ती डालने से क्या होता है, कोफ्ता का टेस्ट और बढ़ जाता है, इसलिए मैंने इसमें फ्रेश धनिया की पत्ती डाला है। आप इसके जगह पुदीना की पत्ती भी डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे सारे ड्राई मसाले। ड्राई मसाले में डालेंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर एक चम्मच भर के देंगे। धनिया का फ्लेवर बहुत ही अच्छा होता है कोफ्ता में। और आधी चम्मच देंगे जीरा का पाउडर। ये सभी ड्राई मसाले डालने के बाद इसे बाइंड करने के लिए हमने दो बड़ा चम्मच मैदा लिया है। आप मैदे की जगह कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। और इसे हाथों से अच्छी तरह से मसल मसल कर इसे एक डो के आकार में हम तैयार करेंगे। इसको बनाने के लिए पानी की ज़रूरत हमें नहीं पड़ी है, क्योंकि गाजर भी पानी रिलीज़ करता है और प्याज से भी पानी रिलीज करता है। अगर आपको ज़रूरत महसूस हो तो एक दो चम्मच पानी आप डाल सकते हैं। इस तरह हमने डो बना लिया है और डो को चलिए कोफ्ता बनाकर रेडी कर रहा है।
मैंने इस तरह डो से सभी कोफ्ता बनाकर रेडी कर लिया है। अब ग्रेवी के लिए हमने लिया है दो प्याज, दो टमाटर, आठ दस काजू और एक इंच अदरक का टुकड़ा है। सभी को मैंने मिक्सिंग में पीस कर एक पेस्ट बना लिया है। अब चलिए कोफ्ता को फ्राई करते हैं। कोफ्ता को फ्राई करने के लिए मैंने गैस ऑन करके एक पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है। पैन अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब इसमें हमने डाला है कुकिंग ऑयल। आप जो कुकिंग ऑयल खाते हो डाल, डालें। मैंने राइस ब्रान ऑयल डाला है। ऑयल थोड़ा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि कोफ्ता को हमें डीप फ्राई करना है। तेल को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। तेल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो इसे चेक करने के लिए हमने डो का एक पार्ट डाल के देखा है। देखिए, पार्ट मैंने जो मैंने डाला है वो ऊपर उठ गया है, इसका मतलब तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब इसमें सभी कोफ्ता को धीरे-धीरे डाल देंगे। कोफ्ता डालने के बाद हम फ्लेम को मीडियम टू लो करेंगे, क्योंकि अगर तेज़ आंच में आप कोफ्ता फ्राई करते हैं तो कोफ्ता ऊपर से तो ब्राउन हो जाएगा और अंदर से कच्चा ही रह जाएगा। इसीलिए कोफ्ता को मीडियम टू लो फ्लेम में फ्राई करें। सभी कोफ्ता को गोल्डन ब्राउन होने तक हमें पलट पलट कर अच्छी तरह से फ्राई करना है। कोफ्ता गोल्डन ब्राउन धीरे धीरे हो रहा है। ये सब एक बार अच्छी तरह से स्पैचुला से पलट देंगे। पलट कर फिर इसे अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने देंगे। कोफ्ता गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे हम क्या करेंगे, छन्नी से निकाल कर इसमें एक प्लेट में डाल देते हैं, जिसमें मैंने टिश्यू पेपर रखा हुआ है। टिश्यू पेपर इसलिए रखा है कि एक्स्ट्रा तेल जो है एक टिश्यू पेपर एब्जॉर्ब कर लेगा। मैंने इसी तरह हमें सभी कोफ्ते को फ्राई कर लेना है। कढ़ाई पैन से एक्स्ट्रा ऑयल हमने निकाल दिया है और इसी पैन में हमने एक चम्मच जीरा डाला है। जीरा को अच्छी तरह से तड़कने देंगे। जीरा जब लाल हो जाएगा तब इसमें डालेंगे एक बड़ी कटी हुई प्याज। जीरा लाल हो चुका है, अब इसमें हम डाल देते हैं प्याज। प्याज को डालने के बाद अच्छी तरह से इसे भूनेंगे। प्याज को तब तक भूनेंगे, प्याज जब तक गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना, जिससे टेस्ट में चेंज आ जा जाए। अगर आप गोल्डन ब्राउन भूनते हैं तो टेस्ट इसका अच्छा रहता है। डार्क डार्क ब्राउन ना करें। देखिए प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हमने जो काजू, प्याज और टमाटर, अदरक का पेस्ट बना के रखा था, उसको डाल देंगे। डालने के बाद मसाले को अच्छी तरह से दो मिनट तक भुनेंगे। दो मिनट के बाद हम इसमें डालेंगे ड्राई मसाले। ड्राई मसाले में डालेंगे एक चम्मच भर के धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच मिर्च पाउडर। मिर्च पाउडर आप अपने इच्छा से डाल सकते हैं, कम बेसी जैसा आप तीखा खाते हो। इसके बाद डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक थोड़ा कम ही डालें क्योंकि हमने कोफ्ता में भी नमक डाला था, इसीलिए थोड़ा कम डालें। और सभी मसाले, ड्राई मसाले को अच्छी तरह से से भून लेना है, मिला देना है मसाले में और इसको अच्छी तरह से भूनना है। मसाला जब अच्छी तरह से भून जाता है तो साइड से तेल रिलीज़ होने लगता है। मसाला जब तेल रिलीज़ करने लगे तो समझ जाना है कि मसाला अच्छी तरह से भुना गया है। इसके बाद डाल देंगे थोड़ा सा भुना हुआ जीरा का पाउडर। जीरा का पाउडर डालने से इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। अब इसे सभी मसाले को अच्छी तरह से भून कर तेल रिलीज़ होने तक इसको भुनेंगे। देखिए मसाला तेल रिलीज़ हो रहा है। इसे और एक दो, दो मिनट अच्छी तरह से चलाएँगे जिससे और अच्छी तरह से मसाला भुन जाए। मसाला अब भुना गया है। इसमें से चारों तरफ से देखिए तेल रिलीज़ हो रहा है। इसका मतलब मसाला अच्छी तरह से भुना गया है। अब इसमें ग्रेवी के लिए हम डालेंगे पानी। हमने आधा लीटर पानी करीब डाला है। आप थोड़ा बहुत कम बेसी कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप एकदम कम ग्रेवी डालेंगे तो क्या होगा कि कोफ्ता ग्रेवी एब्जॉर्ब कर लेगा और ड्राई हो जाएगा। अब इसे एक बॉयल आने तक हमें वेट करना है। जब ग्रेवी में एक बॉयल आ जाए तब इसमें धीरे-धीरे सभी कोफ्ते को डाल दें। सभी कोफ्ते को हमने इसमें डाल दिया है और इसके बाद क्या करना है, फिर से फ्लेम को मीडियम टू लो कर देना है और इसे अच्छी तरह से दो मिनट तक ढक के इसमें बॉयल आने देंगे, जिससे ग्रे कोफ्ता सभी मसाले के फ्लेवर को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर ले। देखिए कोफ्ता डालने के बाद भी इसमें बॉयल आ रहे हैं। अब इसको ढक देंगे दो मिनट के लिए।
देखिए कितना सुंदर कलर हो गया है कोफ्ता। ग्रेवी से भी तेल अब धीरे धीरे रिलीज़ हो रहा है, कलर चेंज हो रहा है। अब इसे हमने दो मिनट के लिए ढक दिया है ताकि सभी फ्लेवर एक जैसा हो जाए, मिल जाए सभी। अब इसमें डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च, एक चम्मच गरम मसाला और कटी हुई फ्रेश धनिया की पत्ती। ये हमारा कोफ्ता बनके रेडी हो चुका है। सभी को हमने धीरे से, धीरे हाथों से मिलाना है। ज़ोर से अगर मिलाएँगे तो कोफ्ता टूट जाएगा। हल्का, हल्के हाथों से इसे मिला लेना है और हमारा कोफ्ता बन के रेडी हो गया है। चलिए अब इसे सर्व करके दिखाते हैं। ये रहा हमारा Chena ka kofta.